Okay so hey guys this is Devil AkashYT back with another video and guys ये जो वीडियो होने वाली है ये Poco X3 Pro के ऊपर होने वाली है, जिसमें कि काफ़ी लोगों के डाउट हैं, जिसमें कि वो क्लियर हो जाएंगे। एंड साथ ही उनके बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो कि यार वो पूछना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पे मेरे को मैसेज करते हैं एंड कमेंट्स वगैरह करते हैं, तो उनका अगर मैं रिप्लाई नहीं देता हूँ तो उनके भी क्वेश्चन के आंसर आपको इसमें मिल जाएंगे। सो गाइज़ सबसे पहले मैं एक चीज़ बता दूं कि आप अगर आप इंस्टाग्राम पे मेरे को लाइक मैसेज करते हो किसी क्वेश्चन के लिए, तो यार देखो अभी आपको पता होगा मैं रेगुलर नहीं हूँ अपने चैनल पे, तो इसका रीज़न ये होगा कि यार मैं थोड़ा बिज़ी हूँ, इस वजह से वीडियो नहीं अपलोड कर पा रहा। साथ ही साथ यार देखो अगर मैं बिज़ी हूँ, वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा जो कि ज़रूरी है, तो भाई रिप्लाई करना तो और मुश्किल है, तो आपको पता होगा। तो इस चीज़ का बुरा मत मानना कि भाई मैं रिप्लाई नहीं कर पाता सबको, तो बट मैं ट्राई करता हूँ फिर भी यार, अगर मेरे को थोड़ा सा भी टाइम मिलता है तो भाई मैं ज़रूर रिप्लाई रिप्लाई देने का ट्राई करता हूँ। सो गाइज़ इसके अलावा अब चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड हाँ, चैनल पे अगर आप नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड साथ में बेल आइकन को ऑल पे कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। लाइक एम नहीं रख रहा कुछ भी मैं, <laughs> आप अपनी मर्जी से रख ले, लाइक कर सकते हो, ठीक है। सो गाइज़ वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, अभी आईफोन है मेरे पास, बट ऐसा नहीं है कि मैं Poco X3 Pro use नहीं कर रहा, Poco X3 Pro use कर रहा हूँ। उसमें मैं कस्टम रोम्स भी ट्राई करते रहता हूँ, क्योंकि बंदे मेरे को बोलते हैं कि भाई ये नया रोम आया है, ये ऐसा है, तो आप इसको इसको ट्राई करो। तो मैं वही यार ट्राई करते रहता हूँ। तो अभी मैंने एक नया रोम भी किया है इंस्टॉल, ठीक है, वो ग्लैडिएटर ओ एस का, क्योंकि बहुत बंदे बोल रहे थे कि भाई पेड रोम आई है नहीं, तो एक बार ट्राई करके बता दो ताकि हमारे पैसे वेस्ट ना जाए एंड कैसी परफॉर्मेंस है। तो मैंने अभी इंस्टॉल कर चुका हूँ उसको भी, उसका रिव्यू मैं शायद इसके नेक्स्ट वाली वीडियो में डालूँ, ठीक है। तो अभी इससे पहले मैं बस नॉर्मली बात कर रहा हूँ पूरे Poco X3 Pro के ऊपर कि भाई कैसा है कैसा नहीं है, ठीक है। अभी मैंने इससे पहले एक वीडियो डाली थी कि भाई आपको लेना चाहिए कि नहीं, वो भी आपने वो भी आपने अभी तक नहीं देखा तो आप देख सकते हो। अभी मैं जो बात करूँगा मैं उनके लिए बात करूँगा जिन्होंने फ़ोन ले लिया है। अभी इस फ़ोन में यार अगर आपने नया नया लिया था तो यार अभी आपका बेशक लैग नहीं हो रहा होगा, ठीक है। बट अगर जिनको थोड़ा टाइम हो गया, कुछ महीने हो गए हैं, तो उनके फ़ोन में काफ़ी ज़्यादा पहले से, मतलब पहले से ज़्यादा लैग हो रही होगी, क्लासिक हो चाहे आ, कुछ भी हो, ठीक है। अगर आप Competitive खेलते हो तो यार देखो Competitive खेलते हो तो उनमें तो यार चांसेस है ही कि हाँ भाई रेंडर या लैग तो होता ही होगा। एंड सर्कल में क्या हाल होता होगा मैं समझ सकता हूँ, क्योंकि भाई खेल चुका हूँ मैं भी। अब इसके अलावा एक चीज़ बताता हूँ, अब मैं ये उनके लिए बता रहा हूँ जो नॉर्मली फ़ोन लिया उन्होंने और कुछ नहीं किया तब खेल रहे हैं, तो उनमें तो यार लैग के चांसेस ज़्यादा हैं। बट कुछ बंदे ऐसे भी हैं जो कि यार Custom ROM डाल के खेल रहे हैं, तो उनमें काफ़ी बंदों में लैग नहीं हो रहा, बट फिर भी कुछ बंदे ऐसे हैं जो कि Custom ROM डालने के बाद भी लैग हो रहा है। तो दिक्कत क्या है कि वो कोई बढ़िया सा रोम नहीं, मतलब बढ़िया सा रोम नहीं डाल रखा उन्होंने, कोई बढ़िया सा कॉम्बिनेशन नहीं डाला है, ठीक है, इस वजह से ऐसा हो रहा है। तो आप क्या कर सकते हो यार, अगर आपको Custom ROM की थोड़ी बहुत भी डिटेल्स, थोड़ी बहुत भी इंफॉर्मेशन है, थोड़ी बहुत भी नॉलेज है, तो आप Custom ROM को अपने फ़ोन में डाल सकते हो, उससे काफ़ी ज़्यादा हद तक लैग कम हो जाएगा, ठीक है। अब मैं अपने फ़ोन में मैंने Custom ROM डाल रखा है, अभी बता रखा आपको मैंने। तो ये चीज़ मैंने यार जब मैं नया फ़ोन लिया था मैंने तभी कर दिया था, क्योंकि इससे पहले भी मैं बहुत पहले से मैं Custom ROM वगैरह के बारे में <laughs> करते आ रहा हूँ, समझ रहे हो। तो अभी इसके अलावा मैं उनके लिए बात करूँ यार जो कि ये Custom ROM वगैरह ट्राई नहीं करना चाहते। देखो अगर आप Custom ROM ट्राई नहीं करना चाहते, अगर आपको लगता है कि ये अनसेफ है, ठीक है, इससे कुछ दिक्कत हो सकता है, तो पहले बता दूँ ये सेफ़ चीज़ है, ठीक है। Custom ROM से कोई इशू नहीं आता फ़ोन में, ऐसा कुछ नहीं है कि यार आ, ये फ़ोन ख़राब हो जाएगा चाहे कुछ। अभी आपने सुना होगा काफ़ी ज़्यादा नॉलेज, सॉरी काफ़ी ज़्यादा इसके बारे में इन्फॉर्मेशन सुना होगा, मैंने भी वीडियो बनाई थी कि Poco x3 Pro जो है वो डेड हो जा रहा है, अपने आप ही उसका जो मदरबोर्ड है वो ख़राब हो जा रहा है। तो ऐसा क्यों हो रहा है, ये हार्ड ब्रेक क्यों हो रहा है? तो देखो उसका मैंने आपको वीडियो, वैसे पूरी एक स्पेसिफिक वीडियो चाहिए तो यार आप मेरे चैनल पे चेकआउट कर सकते हो, मैंने वो बना दी कि क्यों हो रहा है, ठीक है। तो अभी आपको थोड़ा शॉर्ट में बताता हूँ, इसलिए ऐसा हो रहा है क्योंकि यार आपको पता है कि प्रोसेसर इसमें काफ़ी अच्छा है, ठीक है, काफ़ी अच्छी अच्छी इसमें फीचर्स दे रखे हैं आपको Poco X3 Pro में, और इसकी जो प्राइस है वो काफ़ी अफोर्डेबल है बंदों के लिए। तो यार देखो कहीं ना कहीं कॉस्ट कटिंग की है इन्होंने, ठीक है। और इन्होंने सबसे ज़्यादा क्या बेकार चीज़ क्या है कि इन्होंने आ, इसको बढ़ाने के लिए जो इसके प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं इसके अंदर, ठीक है, उसमें भाई काफ़ी चीप मटेरियल यूज़ करा है, ऐसा भाई सुनने में आया है मेरे को, और हो भी सकता है ऐसा क्योंकि यार जो इसके अंदर की आ, इसके अंदर की जो बिल्ड क्वालिटी है भाई वो उतनी अच्छी नहीं है, ठीक है। इसके अंदर जो चीज़ें हैं लाइक वो उतनी अच्छी क्वालिटी के है नहीं, जिस वजह से इसका प्राइस कम है एंड साथ ही साथ यार इसमें दिक्कत आ जा रहा है। तो अब इन्हीं दिक्कत की वजह से आ रहा है। और एक चीज़ और मेरे को क्वेश्चन आता है ऐसा, ठीक है, मेरे को पर्सनली मैसेज भी करते हैं लोग इंस्टाग्राम पे एंड साथ ही साथ कमेंट भी बहुत करते हैं कि आ, एक यूट्यूबर ने बताया कि हाँ आठ जी बी रैम वाला जो वेरिएंट है सिर्फ उसमें ऐसा दिक्कत आ रहा है कि हाँ नहीं सॉरी उसमें ऐसा दिक्कत आ रहा है कि उसमें एम असिस्ट काम नहीं करता या फिर उसमें टच इशू आता है, ऐसा कुछ। तो एक चीज़ आपको क्लियर करूँ कि देखो ऐसा मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ, ठीक है, मे बी कोई दूसरे यूट्यूबर को कुछ अलग एक्सपीरियंस मिला हो, बट मैं बताता हूँ। मैं देखो मेरे पास छः जी बी रैम वाला वेरिएंट था एंड मेरे एक फ्रेंड के पास आठ जी बी वाला, आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट था। एंड सीरियसली बताऊँ तो ऐसा दोनों में कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। एक चीज़ का फ़र्क आपको दिख सकता है कि हाँ आठ जी बी रैम वाला जो वेरिएंट है उसमें मे बी ऐसा हो सकता है कि अच्छे, अच्छी मतलब उसमें जो डेड होने के चांसेस हैं वो थोड़े से कम हैं। वो ऐसा क्यों है? क्योंकि यार देखो अभी जितने भी अभी तक मैं केसेस दिखे हैं फ़ोन डेड होने के, ठीक है, मदरबोर्ड ख़राब होने के जो जितने भी केसेस दिखे हैं कि हार्ड ब्रेक हुआ है Poco X3 Pro, तो उसमें ज़्यादातर वो सिक्स जी बी रैम वाले वेरिएंट है, ठीक है। एंड टच इशू भी सिक्स जी बी वाले में मेरे को ज़्यादा दिखे हैं, मतलब अभी तक में जितने फ़ोन है। बट एक्चुअली मेरे में ऐसा कुछ इशू नहीं आया, मेरा छः जी बी रैम वाला वेरिएंट था, उसमें कोई टच इशू मेरे को नहीं दिखा अभी तक में।
सो, एक चीज़ जो क्वेश्चन बहुत बहुत बंदे बोल रहे थे कि भाई ऐसा एम असिस्ट काम नहीं करता आठ जी बी रैम वाले में, ऐसा कुछ ये तो ऐसा कुछ नहीं है यार। देखो एम असिस्ट काम नहीं करता गेम में, या फिर गेम में आ, बाकी कोई दिक्कत आती है, लैग होता है, चाहे कुछ होता है, तो यार देखो ये गेम की दिक्कत है यार, ऐसा कुछ नहीं है कि भाई आठ मतलब दो जी बी रैम बढ़ने के बाद और परफॉर्मेंस घट जाएगी, आपको लगता है ऐसा? वैसे तो रैम मैटर नहीं करता इन सब चीज़ों में, बट फिर भी मैं बताऊँ तो यार देखो ये सब ना गेम की दिक्कत बोल सकता हूँ, क्योंकि देखो मेरे पास आईफोन है, कभी कभी इसमें भी ऐसा होने लग जाता था कि डिसिंक होता था कि एम असिस्ट काम नहीं कर रहा, चाहे गोली रजिस्टर नहीं हो रही, ये सब यार देखो गेम की दिक्कत बोल सकता हूँ, ठीक है। ऐसा ऐसा नहीं है कि भाई आठ जी बी रैम वाले वेरिएंट वाले फ़ोन में मतलब रैम से कैसे फ़र्क आ जाएगा, मेरे को ये चीज़ समझ नहीं आ रहा, पता नहीं क्या लॉजिक लगाते हैं बंदे। खैर उस चीज़ के ऊपर छोड़ो। एंड ये चीज़ अगर जो मान भी रहे हैं कि हाँ भाई ऐसा होता है कि नहीं, तो यार देखो मेरे हिसाब से तो मैं अपना ओपिनियन बता रहा हूँ भाई, ऐसा कुछ नहीं होता, कोई मैटर नहीं करता मेरे हिसाब से। तो भाई आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट वो छः जी बी वाले से बेटर ही है, ठीक है। अब इस वजह से नहीं कि यार मतलब उसमें दो जी बी रैम एक्स्ट्रा दे रहे हैं, ठीक है, इस वजह से क्योंकि उसके उसमें जो है डेड होने के चांसेस कम दिखते हैं एंड उसमें केसेस कम आया है कि हाँ फ़ोन डेड हुआ है ऐसा कुछ। सो, आप अगर चाहो लेना तो आठ जी बी रैम वाला वेरिएंट है वो ले सकते हो। एंड साथ ही साथ अगर आप छः जी बी रैम वाला लेना चाहो तो यार वो कोई इशू नहीं है, उसमें भी आप छः जी बी रैम वाला भी ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मैं खुद पर्सनली जो यूज़ कर रहा था वो छः जी बी रैम वाला यूज़ कर रहा हूँ और अभी भी मेरे पास पड़ा हुआ है, तो उसमें मेरे को अभी तक में कोई टच इशू नहीं दिखा, ठीक है, या फिर ऐसा कुछ हीटिंग इशू एक्स्ट्रा मतलब एक्स्ट्रा कुछ नहीं दिखा। एंड साथ में एक चीज़ और बहुत ज़्यादा बंदों का डाउट था, या अलग सी चीज़ें बता रहा हूँ कि बंदे बोल रहे थे कि कुछ ऐसा एल वाई बी कर्नल है उसको यूज़ करने से फ़ोन डेड हो रहा है, ठीक है। फिर कुछ बंदे ये भी बता रहे थे कि कुछ ऐसे रोम्स भी है उनको यूज़ करने से फ़ोन डेड हो रहा है, Custom rom डालने से फ़ोन डेड हो रहा है। तो ऐसा कुछ नहीं है। देखो एल वाई बी कर्नल के मैं कह सकता हूँ कि हाँ चांसेस हैं, क्योंकि उन, उसका जो डेवलपर है उसने खुद ने ये चीज़ बोल रखा है कि भाई L Y B kernel M I U I के साथ सेफ नहीं है, and L Y B kernel से भी काफ़ी केसेस दिखे हैं कि एल वाई बी कर्नल डालने के बाद भी फ़ोन डेड हुआ है। बट मैं खुद L Y B kernel use कर रहा था, ठीक है, बहुत टाइम तक यूज़ किया मैंने, बट बाद में हटा दिया क्योंकि मेरे को भाई अब जब मैं मतलब डेली बेसिस पे जब उसमें गेम नहीं खेल रहा हूँ, सिर्फ मेरे को रिव्यू डालना है, तो भाई एल वाई बी कर्नल डाल के क्यों फ़ोन पे रिस्क लेना, इसलिए मैंने एल वाई बी कर्नल को हटा दिया। एंड इसके बाद एक चीज़ और बताता हूँ, कोई ऐसी रोम ऐसा कुछ अगर आपको लगता है कि हाँ कोई कि ये रोम सेफ़ नहीं है, तो भाई अगर किसी यूट्यूबर ने उसको वीडियो डाल रखा है उसका एंड आपको लगता है कि हाँ इसके ज़्यादा चांसेस हैं, सॉरी ज़्यादा मतलब इसको बंदों ने इंस्टॉल कर रखा है उस उस रोम को एंड उसके रिव्यू काफ़ी अच्छे हैं, तभी आप इंस्टॉल करना। ऐसा कोई भी आप कोई भी फाइल या फिर कोई भी ऐसी मॉड्यूल होती है जो कि बंद, कोई ऐसा बंदा आके बोलता है कि ये मॉड्यूल डालने से गेम लैग नहीं होगा ऐसा कुछ, तो भाई लालच में आके ट्राई मत करना, क्योंकि काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि कोई भी ऐसे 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 बहुत सारे मॉड्यूल होते हैं कि छोटे छोटे मॉड्यूल होते हैं पर आपके फ़ोन की ऐसी तैसी कर देंगे। तो भाई कोई भी, मैं तो ये सजेस्ट करूँगा कि आप कोई भी एक्स्ट्रा मॉड्यूल यूज़ मत करना, कोई भी। ज़्यादा से ज़्यादा आप ट्राई कर सकते हो तो आप आ, ये एफ पी एस अनलॉक कर, कर सकते हो, अगर वो भी ना करो तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि देखो जैसे ग्लैडिएटर ओ एस है उसमें तो आपको ninety F P S by default मिल जाता है अगर आप चाहो तो, ठीक है। और बाकी कोई है लाइक कोई भी बाकी रोम है तो उसमें आप सिक्सटी एफ पी एस मिल ही रहा है ना, तो काफ़ी है उतना। इसके साथ में आप थर्मल यूज़ कर सकते हो, थर्मल भी आप अगर करना चाहो तो कर सकते हो, ठीक है, वरना मैं सजेस्ट नहीं करूँगा कि थर्मल भी अगर आप करना चाहो तो, बाकी आपकी ये आपकी मर्जी है। एंड इसके अलावा अगर आप कोई मॉड्यूल यूज़ करते हो, चाहे टच से रिलेटेड हो चाहे कुछ भी हो, तो वो मत करना। सो, आप समझ गए होंगे कि भाई मैं किस चीज़ के ऊपर मैंने बनाया वीडियो की यार आपका Poco X3 Pro कैसे आप सेव कर सकते हो, क्या क्या उसमें दिक्कतें आ सकती है, ठीक है। तो आई होप जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी आपको आप काफ़ी अच्छी लगी होगी। बाकी लोग, कुछ लोगों को इसमें से इसकी जानकारी पहले से होगी, बट जिनको नहीं थी, अगर उनकी थोड़ी बहुत भी हेल्प हुई हो तो भाई सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को ऑल पे कर देना। तो अगर आपने इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो वहाँ पे फॉलो कर लो, क्योंकि वहाँ पे भी मैं आ, कुछ कुछ ऐसी चीज़ें बताते रहता हूँ Poco X3 Pro के लिए या फिर बाकी गेम से रिलेटेड कुछ हो तो वो चीज़ भी मैं बताते रहता हूँ। एंड साथ ही साथ आप वहाँ पे मैसेज करके पूछ लेना, मैं ट्राई करता हूँ, देखो किसी का नया मैसेज आता है तो मैं ट्राई करता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं चैट ही करता रहूँगा किसी एक बंदे के साथ, बट कोई नया बंदा मेरे को मैसेज करता है तो मैं ज़रूर रिप्लाई करता हूँ। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए see you guys and bye bye.